मैं कभी संतुष्ट नहीं होता हमेशा अपनी हद को आगे बढ़ाता हूँ और हर दिन बहतर होने की कोशिश करता हूँ इस एक लाइन में मौझूद वक्त के बहतरीन फुटबॉलर्स में से एक लियोलन मैसी ने सब कुछ कह दिया फीफा वर्ड कप में फैंस की नजरे फाइनल मैस के इंतजार में हैं तो कि ये मैसी का आखरी विश कप है लेकिन क्या अब जानते हैं एक वक्त ऐसा था कि शायद कभी वो फुटबॉलर तक ना बन पाते नमस्ते मैं शिवम हूँ और आप हैं मंच पर अर्जंटीना ने साल 1986 में अपना दूसरा और आखरी विश कप जीता था उस वर्ड कप के हीरो डियोगो मारडोना थे जो अर्जंटीना की पहचान बन गए इस वर्ड कप के एक साल बाद रोसारिया के मिडिल क्लास परिवार में लियोनल मैसी का जन हुआ जो आगे जाकर म मारडोना की तरह देश की एक पहचान बन गए मैसी के घर में फुटबॉल का महल पहले से था क्योंकि पिता फैक्टरी में काम करने के साथ ही एक क्लब में कोचिंग भी देते थे मैसी सिर्फ 5 साल की उम्र में एक बल्ब से फुटबॉल के बेसिक सीखने के बाद 8 साल की उम इसमें हार्मोन के लेवल कम होने के साथ ही फिजिकल और मेंटल ग्रोध धीमी हो जाती साथ ही कद कम ही रह जाता है और हड़ियां कमजोर बनी रहती है मैसी के घर में इलाज के लिए रकम मुम्किन नहीं थी लेकिन कहते हैं ना ईश्वर भी उसी का साथ देता है जो अपनी मदद करना चाहता है मैसी में फुटबॉल के लिए ललक थी और उस समय बार्सिलोना क्लब बच्चों की फुटबॉल स्किल्स पर पैनी नजर बनाए हुए था मैसी के प्रतिबा को देखकर बार्सिलोना फुटबॉल क्लब के स्पोर्टिंग डारेक्टर काल्स रैजैक ने मैसी बार्सिलोना शिफ्ट हो गया और 17 साल की उम्र में डेब्यू के साथ ही एक साल के अंदर सीनियर खिलाडियों के साथ कॉंट्रेक्ट भी साइन कर लिया मैसी दुनिया भर के स्पोर्ट्स परसनालिटीज में काफी बड़ी संक्या में फैन फॉलोइंग रखते हैं मैसी मैसी ने साथ बार बैलोन डियोर खिताब, छे बार यूरोपिय गोल्डन शूज और बार्सिलोना करप के लिए मैसी ने 35 खिताब ला लिगा में 474 गोल किये हैं लेकिन बार्सिलोना के लिए 672 गोल कर चुके मैसी अपने देश अर्जंटीना को एक बार भी चैंपियन नही बना सके हैं, मैसी दो बार फीफा वर्ड कप के सर्वेट सेस्ट खिलाडी बने, मैसी ने फीफा वर्ड कप में अब तक 5 गोल दागे हैं और अब फाइनल में फ्रांस की खिलाब मैसी फुटबॉल जिताने के लिए अपना बैस देने की कोशिश करते दिखेंगे, ये स्टो